नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको गेहूं की 10 सबसे बेस्ट एवं सबसे उन्नतशील और सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटियों के बारे में। ये जो गेहूं की 10 वैरायटियां हैं किसान भाइयों, इस साल पैदावार के इन्होंने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हमारे देश में इनसे ज्यादा पैदावार गेहूं की और कोई भी वैरायटी नहीं देती है। साथ ही वीडियो के अंत में किसान भाइयों, हम आपको गेहूं बुआई के समय संतुलित मात्रा में कितना उर्वरकों का इस्तेमाल करना चाहिए इसके बारे में बताएंगे और हम आपको बताएंगे कि बीज उपचार आपको किन किन दवाओं का उपयोग करके करना चाहिए जिससे आपको सर्वश्रेष्ठ पैदावार मिल सके। तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिए। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहे। तो नंबर 10 पर किसान भाइयों, गेहूं की जो सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटी है इसका नाम है एच डी अट्ठाईस इक्यावन। यह गेहूं की वैरायटी मध्यम बुआई और पछेती बुआई में आपको सबसे अधिक पैदावार निकाल कर देने की क्षमता रखती है। यदि इसके बुआई के समय की बात करें किसान भाइयों, तो दिसंबर तक इसकी बुआई आप कर सकते हैं। पौधे की हाइट मात्र 90 सेंटीमीटर है, तना भी इसका मजबूत है, जल्दी गिरती नहीं है। पकने की अवधि की बात करें तो 135 से 140 दिन में यह गेहूं की वैरायटी पककर तैयार हो जाएगी। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो पीला एवं भूरा रतुआ के प्रति इस वैरायटी को रेजिस्टेंस बनाया गया है। इसके खासियत की बात करें तो यह वैरायटी आपको कम समय में कम लागत में बढ़िया पैदावार निकाल कर दे सकती है। इसके हम उपज की बात करें तो यह किस्म आपको 55 से लेकर बासठ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन निकाल कर देने की क्षमता रखती है। नंबर 9 पर गेहूं की जो सबसे अच्छी पैदावार देने वाली किस्म है इसका नाम है किसान भाइयों श्री राम की सुपर 111। यह गेहूं की वैरायटी भी आपको अगेती से लेकर पिछेती बुआई में सबसे ज्यादा पैदावार निकाल कर दे सकती है। यदि इसके बुआई के समय की बात करें तो अगेती पिछेती दोनों में इसकी बुआई आप कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें तो मात्र 110 से लेकर 120 दिन में ही यह गेहूं की वैरायटी पककर तैयार हो जाएगी। पौधे की हाइट की बात करें लगभग 100 सेंटीमीटर इसका पौधा ऊंचा होता है। यह गेहूं की वैरायटी 4 से 5 सिंचाई में पककर तैयार हो जाती है। बुआई के समय पर आपको लगभग 45 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। पीला रतुआ के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है किसान भाइयों। इसकी खासियत की बात करें तो दाना इसका मोटा, चमकदार और वजनदार होता है। फुटाव भी इसमें काफी अधिक होता है। यदि इस वैरायटी के हम पैदावार की बात करें किसान भाइयों तो यह किस्म आपको 55 से लेकर पैंसठ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन निकाल कर देने की क्षमता रखती है।
नंबर आठ।
पर हमारे देश की जो सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी है, इसका नाम है किसान भाइयों एच डी बत्तीस छब्बीस। 2022 में इस वैरायटी की सबसे ज्यादा डिमांड हो रही है किसान भाइयों। यदि इसके हम बुआई के सही समय की बात करें तो 25 नवंबर तक इसकी बुआई आप कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें 150 से एक सौ बावन दिन में यह वैरायटी पककर तैयार हो जाती है। यदि बीज की मात्रा की बात करें लगभग 40 किलो प्रति एकड़ बीज की आपको आवश्यकता पड़ेगी। पौधे की हाइट लगभग 105 सेंटीमीटर है। इसके बाद भी इस वैरायटी का तना काफी मजबूत है, जल्दी गिरती नहीं है। इसके रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें किसान भाइयों तो इस मामले में यह वैरायटी नंबर वन पर है। येलो रस्ट और ब्राउन रस्ट के प्रति इसको हाईली रेजिस्टेंस बनाया गया है। इसमें रोग बीमारी नाम मात्र ही लगते हैं। यदि इसके हम फाइनली पैदावार की बात करें किसान भाइयों तो यह गेहूं की वैरायटी आपको 60 से लेकर अड़सठ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन निकाल कर देने की क्षमता रखती है। इसका दाना किसान भाइयों बोल्ड, चमकदार और वजनदार होता है।
नंबर सात पर किसान भाइयों।
गेहूं की जो सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटी है इसका नाम है एच डी तीस छियासी। पूसा गौतमी नाम से इस वैरायटी को जाना जाता है। यह वैरायटी पिछले कई सालों से लगातार अच्छी पैदावार देती आ रही है। यदि इसके हम बुआई के सही समय की बात करें तो 25 नवंबर तक इसकी बुआई आप कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें तो यह गेहूं की वैरायटी 150 से लेकर 155 दिन में पककर तैयार हो जाएगी। पौधे की हाइट की बात करें, इसका पौधा छोटा होता है, लगभग पंचानवे सेंटीमीटर ही इसका पौधा ऊंचा होता है। यदि हम सिंचाई की बात करें तो 4 से 5 सिंचाई आपको करनी पड़ेगी। यदि इसके हम रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो यह गेहूं की वैरायटी भी पीला रतुआ और भूरा रतुआ के प्रति हाईली रेजिस्टेंस बनाई गई है। यदि इसके फाइनली हम पैदावार की बात करें किसान भाइयों तो यह गेहूं की वैरायटी आपको 60 से लेकर 70 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन निकाल कर दे सकती है। इसकी खासियत की बात करें तो गर्म हवाओं के प्रति यह सहनशील है। साथ ही किसान भाइयों इसके दाने की क्वालिटी भी काफी शानदार होती है, चपाती भी अच्छी बनती है और दाने इसके बोल्ड और वजनदार होते हैं।
नंबर छः पर।
फिर गेहूं की जो सबसे अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटी है इसका नाम है किसान भाइयों एच आई सतासी उनसठ। पूसा तेजस नाम से यह वैरायटी काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। यदि इसके बुआई के सही समय की बात करें पूरा नवंबर इसकी बुआई आप करके अच्छी उपज ले सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें तो यह वैरायटी मात्र 115 से लेकर 120 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। हाइट की बात करें लगभग 100 सेंटीमीटर इसका पौधा ऊंचा होता है। इस वैरायटी का तना बहुत मजबूत है, जल्दी गिरती नहीं है।
यदि रोग बीमारी की बात करें तो यह variety yellow rust, brown rust के प्रति रेजिस्टेंस बनाई गई है। इसमें रोग काफी कम मात्रा में देखे गए हैं। साथ ही यह गेहूं की वैरायटी आपको सभी प्रकार के मिट्टी में अच्छी उपज दे सकती है। इसकी कुछ खासियत की बात करें तो इसका दाना बहुत ही वजनदार होता है, साथ ही बालियां इसकी लंबी और दाने का भरपूर भरा होता है और यह वैरायटी आपको कम पानी और कम लागत में ज्यादा उपज देने की क्षमता रखती है। यदि फाइनली पैदावार की बात करें तो 60 से लेकर 72 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन यह गेहूं की वैरायटी आपको दे सकती है। नंबर पाँच पर गेहूं की जो सबसे शानदार पैदावार देने वाली किस्म है, इसका नाम है डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस। पिछले दो सालों से यह वैरायटी ने रिकॉर्ड तोड़ पैदावार दी है। यदि इसके बुआई के सही समय की बात करें तो इसकी बुआई आप 22 से 25 नवंबर तक कर सकते हैं। हाइट इसकी लगभग 103 सेंटीमीटर होती है, लेकिन इसका तना बहुत मजबूत होता है। विपरीत परिस्थितियों में यह गेहूं की वैरायटी जल्दी गिरती नहीं है। पकने की अवधि लगभग 140 से 145 दिन है। रोग बीमारी की बात करें तो पीला रतुआ, भूरा रतुआ, करनाल बंट, खुला कांडवा के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है। बीज की मात्रा आपको 40 किलो प्रति एकड़ लेनी पड़ेगी। फाइनली इस वैरायटी के हम पैदावार की बात करें, यह वैरायटी आपको इकसठ से लेकर 75 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन निकाल कर देने की क्षमता रखती है। नंबर चार पर गेहूं की जो वैरायटी है, इसका नाम है उन्नत पी बी डब्ल्यू तीन सौ तिरालीस। यह वैरायटी भी बहुत ही शानदार पैदावार देती है। इसके बुआई के सही समय की बात करें, पूरा नवंबर इसकी बुआई के लिए उपयुक्त है। पकने की अवधि की बात करें तो 140 से 145 दिन में यह किस्म तैयार होती है। हाइट लगभग 100 सेंटीमीटर है। और रोग बीमारी की बात करें तो पीला रतुआ, भूरा रतुआ और करनाल बांट के प्रति इस वैरायटी को भी सहनशील बनाया गया है। फाइनली अगर इसके हम पैदावार की बात करें, यह वैरायटी आपको लगभग 60 से लेकर 77 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक पैदावार निकाल कर देने की क्षमता रखती है। और इस किस्म का भी किसान भाइयों दाना मोटा, वजनदार और रोटी खाने में स्वादिष्ट होती है। नंबर तीन पर हमारे देश की जो सबसे अधिक पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी है, इसका नाम है किसान भाइयों श्री राम की सुपर 303। यह श्री राम कंपनी की सबसे अच्छी और सबसे अधिक पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटी है। यदि इसके बुआई के सही समय की बात करें तो इसकी बुआई आप अगेती और पिछेती दोनों में करके अत्यधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। यदि इसके हम हाइट की बात करें, लगभग 90 से पंचानवे सेंटीमीटर इसका पौधा ऊंचा होता है। और इस गेहूं की वैरायटी की खासियत यह है किसान भाइयों, यह आपको सभी प्रकार के मिट्टी में ज्यादा पैदावार निकाल कर दे सकती है। बीज की मात्रा आपको 40 किलो प्रति एकड़ बुआई के समय पर लेनी पड़ेगी।
रोग प्रतिरोधक क्षमता इसकी भी काफी बढ़िया है। येलो रस्ट, ब्राउन रस्ट, पत्ती धब्बा के प्रति इस वैरायटी को भी सहनशील बनाया गया है। यदि इसके हम फाइनली पैदावार की बात करें किसान भाइयों, तो यह गेहूं की वैरायटी आपको 70 से लेकर इक्यासी कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उत्पादन दे सकती है, यदि आप सही पोषण और पूरी सेवा करते हैं। नंबर दो पर पैदावार के मामले में जो सबसे अच्छी वैरायटी है, इसका नाम है किसान भाइयों डब्ल्यू एच बारह सौ सत्तर। यह वैरायटी इस साल की सबसे ज्यादा डिमांडेबल गेहूं की वैरायटी है। सबसे ज्यादा किसान भाई इसी की बुआई कर रहे हैं। यदि इसके हम बुआई के सही समय की बात करें तो इसकी बुआई आप 20 नवंबर तक कर सकते हैं। पकने की अवधि की बात करें 140 से 150 दिन में यह गेहूं की वैरायटी पकती है। पौधे की ऊंचाई की बात करें लगभग 100 सेंटीमीटर इसका पौधा ऊंचा होता है। चार से पांच सिंचाई में यह गेहूं तैयार हो जाएगा। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें जो इसकी नंबर वन है, पीला रतुआ, भूरा रतुआ के प्रति इस वैरायटी को हाईली रेजिस्टेंस बनाया गया है। पैदावार की बात करें किसान भाइयों अगर इस वैरायटी की, तो यह वैरायटी आपको औसत पैदावार 75 से लेकर बयासी कुंटल प्रति हेक्टेयर तक दे सकती है। नंबर वन पर किसान भाइयों हमारे देश की जो सबसे ज्यादा अभी तक की पैदावार देने वाली वैरायटी है, इसका नाम है डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन। यह हमारे देश की अभी तक की सबसे अधिक उत्पादन देने वाली किस्म है। यदि इसके बुआई के सही समय की बात करें किसान भाइयों, तो इसकी बुआई आप अगेती में कर सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक किसान भाइयों इसकी बुआई आप 20 से 25 नवंबर तक कर दीजिए। यदि इसके हम पौधे की हाइट की बात करें, लगभग 100 सेंटीमीटर इसका पौधा ऊंचा होता है। यह वैरायटी भी किसान भाइयों विपरीत परिस्थितियों में जल्दी गिरती नहीं है। पकने की अवधि की बात करें पूरा समय लेती है, 150 से 155 दिन में पककर तैयार होती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो इस मामले में भी यह वैरायटी नंबर वन पर है। येलो रस्ट, ब्राउन रस्ट, खुला कांडवा, करनाल बंट के व्रत इस वैरायटी को हाईली रेजिस्टेंस बनाया गया है। यदि इसके कुछ खासियत की बात करें, इसका दाना बोल्ड, ठोस, चमकदार और वजनदार होता है। बालियां लंबी होती हैं और यह गेहूं की वैरायटी आपको रिकॉर्ड तोड़ पैदावार देती है। यदि इसके फाइनली पैदावार की बात करें किसान भाइयों, तो इस गेहूं की वैरायटी की जो एवरेज पैदावार है वह लगभग पैंसठ से पचहत्तर कुंटल प्रति हेक्टेयर है। लेकिन यदि आप पूरी सेवा करते हैं, मौसम भी आपका साथ देता है, अधिक उर्वरकों का उपयोग करते हैं, तो यह वैरायटी आपको 80 से लेकर 90 कुंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन निकालकर देने की भी क्षमता रखती है। यह थी किसान भाइयों हमारे देश की 10 सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली गेहूं की वैरायटियां। इनमें से किसी भी वैरायटी को आप लगाकर इस साल सबसे ज्यादा पैदावार निकाल सकते हैं। आइए अब बात करते हैं किसान भाइयों, संतुलित मात्रा में उर्वरकों का कितना उपयोग करना चाहिए। यदि किसान भाइयों गेहूं बुआई के समय हम सही मात्रा में उर्वरकों का उपयोग कर दें तो हमारी जो गेहूं की पैदावार है वह ऑटोमेटिक ही हमको अच्छी मिलेगी। तो आइए जानते हैं किसान भाइयों, बुआई के समय पर आपको अधिकतम पैदावार लेने के लिए लगभग 50 से 55 किलो प्रति एकड़ डीएपी, लगभग 30 से 35 किलो प्रति एकड़ यूरिया, क्योंकि यूरिया हम बाद में भी डाल सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों एमओपी पोटास लगभग 25 से 30 किलो प्रति एकड़ और लगभग एक बैग एसएसपी का उपयोग करना है। इतना उर्वरकों का अगर उपयोग करेंगे इतनी मात्रा में किसान भाइयों, तो आपके गेहूं के पौधे को पूरा पोषण मिलेगा, आपके सभी पौधे का भरपूर जमाव होगा, उनको सही न्यूट्रिशन मिलेगा और आपको बढ़िया पैदावार मिलेगी। नंबर दो पर आपको जिस काम को करना है वह है किसान भाइयों बीज का उपचार। बिना बीज उपचार किए किसान भाइयों यदि आप इस साल गेहूं की बुआई करेंगे तो पिछले वर्ष की भांति आपको इस साल भी कम ही पैदावार मिलेगी। तो बीज का उपचार आपको अवश्य ही करना है। बीज का उपचार करने के लिए आपको इस्तेमाल करना है किसान भाइयों बीटा वैक्स का। इसकी 80 ग्राम मात्रा आपको लेनी है, 40 किलो बीज के लिए यह पर्याप्त है। साथ में किसान भाइयों आपको लेना है टेबुकोनाजोल को लगभग 40 एम एल, एक एम एल एक किलो बीज के लिए यह भी पर्याप्त है। और दीमक से बचाने के लिए किसान भाइयों आप किसी भी अच्छे कीटनाशक जैसे इमिडाक्लोप्रिड का उपयोग कर सकते हैं। इन तीनों दवाओं से यदि आप बीज का उपचार करके बोएंगे तो आपके गेहूं के खेत में 70 से 75% बीमारी नहीं लगेगी और आपको सबसे ज्यादा पैदावार मिलने की पूरी संभावना हो जाएगी। तो यह थी किसान भाइयों आज की वीडियो। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।